Hey guys welcome back to my channel. Finally आज मुझे एक अच्छे लाल गाजर मिले थे तो मैंने सोचा उसकी एक recipe बना लूँ। तो हुआ यूँ ना कि इतने बार मैं सुपरमार्केट जा रही हूँ, शॉप जा रही हूँ, मुझे ना बिल्कुल गाजर मिल ही नहीं रहा था। ऐसे हो रहा था कि मैं जा रही हूँ और स्टॉक ख़त्म हो रहा है वहाँ का। तो फाइनली मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था और आ गया है मतलब ज़्यादा नहीं किया है। तो यहाँ पर मैंने उसका स्किन हटा लिया और फिर उसके जो एंड पार्ट्स होते हैं वो भी हटा लिए हैं। इसे वॉश करके अच्छे से पोंछ लूँगी मैं बिफ़ोर कटिंग। तो यहाँ पर अब लेंगे हम चॉपिंग बोर्ड और उस पर थोड़ा सा लंबा लंबा सा मैं कट कर रही हूँ। तो अभी इसको ना और थोड़ा सा मतलब पतला पतला सा टुकड़े बनाने हैं मुझे। तो जैसे चाहे काट लो लंबा गोल गोल हाउ एवर you want. यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लंबा लंबा कट कर लिया है। ये जो सीज़न वाला लाल गाजर होता है ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बहुत जल्द ना मैं गाजर का हलवा भी बनाऊँगी। एकदम इंस्टेंट कम मेहनत वाली recipe शेयर करूँगी मैं। क्योंकि मेरा भी क्या होता है ना, मैं ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर पाती हूँ इन चीज़ों पे, क्योंकि जो जसकीरत है वो बहुत छोटा है और दो बच्चों के साथ में ये सब मुश्किल होता है। तो मैं इंस्टेंट वेज ढूंढती हूँ इन सबको बनाने के। तो चलिए गाजर यहाँ पर कट चुका है, अब इसे हम रखेंगे साइड में। तो यहाँ कढ़ाई में ड्राई रोस्ट करना है। राई दो चम्मच, जीरा एक चम्मच और मेथी दाना आधा चम्मच। इन तीनों को अच्छी तरह से भून लेना है लो फ्लेम पर। हार्डली टू मिनट्स लगेंगे। और फिर इसे ठंडा करेंगे साइड में पीसने, पाउडर बनाने के लिए उसका। तब इसी कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ तेल। तो जैसे कि ये चीज़ ना मैं बहुत जल्दी से खाने वाली हूँ। हाँ, यहाँ पर बन रहा है गाजर का अचार। तो मैं इसे एक दो दिन में कंज्यूम करने वाली हूँ, उस हिसाब से मैंने तेल की क्वांटिटी बहुत ही कम रखी है। और यहाँ पर अब मैंने इसमें डाला है तड़के के लिए थोड़ा सा राई, फिर जीरा और ना हरी मिर्च भी डाली है मैंने, क्योंकि इस गाजर के अचार में ना हरी मिर्च का एक अपना स्वाद आता है और ऐसे हरी मिर्च खाने में ना बहुत मज़ा आता है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट डाल दिया है, थोड़ा सा मतलब टू टीस्पून के करीब। अच्छे से भून लेना है इसे लो फ्लेम पर। और अब गाजर डालेंगे। तो जब गाजर डाल रहे हैं ना, गाजर को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस दो मिनट के लिए पकाएँगे, जिससे कि वो थोड़े से टेंडर हो जाएँगे और जो मसाला वगैरह है ना उसकी कोटिंग एकदम अच्छे से चढ़ जाएगी। तो बस दो मिनट के लिए हम ये गाजर पका लेंगे। अब इस पर डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर, जितना तीखा बनाना चाहते हो उस हिसाब से। तो यहाँ पर एक हरी मिर्च मैंने डाली थी बीच में से कट लगाकर, साथ ही आधा चम्मच के करीब मैंने लाल मिर्च और जो हमने बनाया हुआ मसाला था वो डाल दिया है, जो राई, जीरा और मेथी भूनकर बनाया था।
और इसे अच्छे से मिक्स करना है। गैस की फ्लेम अब मैंने कर दी है बंद। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि कढ़ाई अभी भी थोड़ी सी गर्म होगी, इसलिए एक तीस सेकेंड के लिए इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और फिर इसे एकदम अच्छे से ठंडा होने देंगे इसमें फाइनल इंग्रेडिएंट ऐड करने से पहले। तो ये आप देख सकते हो एकदम अच्छे से ठंडा हो चुका है, कैसे कलर थोड़ा सा फेंट पड़ गया है ना। तो अब इसमें हम डालेंगे नमक। नमक स्टार्टिंग में मैंने इसलिए नहीं डाला क्योंकि नमक डालते ही कोई भी डिश में जो है ना पानी छूटने लगता है, इसलिए इसे एकदम अच्छे से ठंडा किया पहले और फिर नमक ऐडअप किया। और यहाँ पर मैं टेस्ट कर रही हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। फिर इसे मैंने एक कांच के जार में स्टोर किया है। तो recipe पसंद आ रही हो तो आप भी Try करना अगर आपको गाजर का अचार पसंद हो। मिलते हैं नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।